आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमें इस क्वेश्चन में दिया है कि if the two identical spheres having charges 16 microcoulomb and minus eight microcoulomb, ठीक है, are kept at a certain distance apart and the force is F and they are touched again and kept at a same distance, then the force becomes, ठीक है। अब देखो पहले ये क्या था, देखो यहाँ पे ये दिया है कि ये टू आइडेंटिकल स्फीयर्स हैं, ठीक है, आइडेंटिकल स्फीयर्स हैं। अब ये आइडेंटिकल स्फीयर्स हैं, ठीक है, तो इनका सेम रेडियस होगा और वॉल्यूम सब सेम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है कि ये 16 माइक्रोकुलम है और ये दिया है -8 माइक्रोकुलम, ठीक है। इनके बीच में हम मान लेते हैं जो सेपरेशन है ये हमारा सेपरेशन आ रहा है, ठीक है। अब ये दिया है कि इनके बीच में जो फोर्स लग रहा है F के बराबर है, ठीक है। तो ये क्या है, दोनों ही अपोजिट फोर्स है, तो इन पे क्या होगा, एक अट्रैक्शन फोर्स लगेगा और ये होगा हमारा K Q by R square, K Q one into Q two by R square. तो क्यू वन क्या है हमारा 16 माइक्रोकुलम, ठीक है, और इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स हो जाएगा, इंटू क्यू टू है माइनस एट माइक्रोकुलम, तो एट इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम केवल मैग्नीट्यूड निकाल रहे हैं फोर्स का, ठीक है, तो बाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से हमें F निकल गया, यहाँ से हम F इक्वल टू लिख सकते हैं, F इक्वल टू लिख सकते हैं K into sixteen into eight, तो आठ छः, आठ छः अड़तालीस, ठीक है, एंड आठ और चार बारह, वन ट्वेंटी एट इंटू टेन के पावर माइनस ट्वेल्व डिवाइड बटे आर स्क्वायर, ये हमारा F का वैल्यू है, ठीक है। हम इसको इक्वेशन वन मान रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन में क्या दिया है, ये क्वेश्चन में ये दिया हुआ है कि अब इनको क्या बोल रहे हैं, दे आर टच्ड, अब इनको दोनों को टच करा रहे हैं, फिर सेम डिस्टेंस पे रख दे रहे हैं, ठीक है। देखो तो जैसे ही ये टच करेंगे तो ये क्या होगा, ये चार्ज यहाँ पे क्या होगा, ट्रांसफर होगा, ठीक है। तो देखो चार्ज कब तक ट्रांसफर होगा, जब तक इनका पोटेंशियल इक्वल नहीं हो जाए, ठीक है। तो पहले जो हमारा चार्ज था वही बाद में भी चार्ज होगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पे चार्ज जो है कभी डिस्ट्रॉय नहीं होता है, क्योंकि ये चार्ज का प्रॉपर्टी है। जो हमारा इनिशियल चार्ज होगा, क्योंकि यही जो हमारा इनिशियल चार्ज है 16 माइक्रोकुलम एंड -8 माइक्रोकुलम, ये दोनों आपस में क्या करेंगे, ट्रांसफर होंगे और चार्ज हम मान लेते हैं Q1 और Q2 बिकम हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा इनिशियल चार्ज है, ठीक है, चार्ज ऑफ द सिस्टम, ये दिया है हमें sixteen plus sixteen plus minus eight, तो ये दोनों को जोड़ लेंगे तो आ जाएगा 8 माइक्रोकुलम, ठीक है। तो हमारा इनिशियल चार्ज कितना है, 8 माइक्रोकुलम, ठीक है। अब हम मान लेते हैं जब जैसे दोनों को टच कराएंगे, ठीक है, तो इनका जो हमारा चार्ज हो जाएगा, ये मान लेते हैं क्यू वन क्यू टू हो गया, ठीक है। अब हमने क्या किया, दोनों को टच करा दिया, तो हम इस पे मान लेते हैं टच करा के रख दिया, तो यहाँ पे हो गया क्यू वन और ये आ गया क्यू टू, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा, ये दोनों का पोटेंशियल बराबर होगा जब तक ये ट्रांसफर हो जाएगा, मतलब ये इनका पोटेंशियल मान लेते हैं वी, ठीक है। अब देखो V इक्वल टू क्या होता है, के क्यू बटे आर, V इक्वल टू होता है हमारा K Q by R, K Q by R dash कर लेते हैं, ठीक है।
आर डैश क्या हमारा इनका रेडियस है, ठीक है, ये इनका रेडियस है और ये दोनों ही सेम है, मतलब आइडेंटिकल है। तो हम मान लेते हैं ये क्यू वन है हम और इसको मान लिए हैं क्यू टू, तो यहाँ पे दोनों का पोटेंशियल सेम होगा, तो यहाँ पे हमने सेम कर दिया, तो इसके लिए लिख सकते हैं के इंटू क्यू टू बटे आर डैश, ठीक है, ये लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं स्फीयर का जो पोटेंशियल होता है के क्यू बटे आर होता है, ठीक है। तो यहाँ से आ गया, यहाँ से क्या आया कि यहाँ से आ गया हमारा Q one equal to Q two आ गया, ठीक है, ये आ गया Q one equal to Q two, ठीक है। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं जो हमारा इनिशियल चार्ज क्यू है वो क्या होगा, फाइनल चार्ज के भी बराबर होगा ऑफ द सिस्टम, क्योंकि चार्ज ऑफ द सिस्टम क्या होता है हमारा, मतलब ये कांस्टेंट होता है, ठीक है, डिस्ट्रॉय नहीं होता है, ठीक है। तो देखो यहाँ से पहले हम इनिशियल चार्जेस देख लें, हमारा इनिशियल चार्जेस कितना है, हमें एट माइक्रोकुलम है, ठीक है। अब ये दोनों बराबर है, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं एट माइक्रोकुलम इक्वल्स टू ये माइक्रोकुलम है, ठीक है, ये आ जाएगा हमारा क्यू वन क्यू टू बराबर है, तो हम यहाँ से लिख सकते हैं टू क्यू वन और यहाँ से क्यू वन इक्वल्स टू आ गया फोर माइक्रोकुलम, ठीक है, और क्यू वन क्यू टू बराबर है तो Q one equal to Q two आ गया, तो यहाँ से आ गया हमारा क्यू वन क्यू टू का वैल्यू आ गया फोर माइक्रोकुलम, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है कि सेम डिस्टेंस पे रख दिए गए हैं, ठीक है, तो मतलब ये सेम डिस्टेंस आर पे रख दिए हैं, ठीक है। अब ये दोनों को फिर से हमने क्या किया, उसी डिस्टेंस पे रख दिया, मतलब डिस्टेंस आर पे। अब यहाँ हमारे पास इसके पास क्यू है और ये, ये भी क्यू है, मतलब दोनों के चार्ज क्या है, सेम है, ठीक है, क्यों, क्योंकि Q one Q two equal है, हमने मान लिया Q equal to four microcoulomb, ठीक है, यहाँ पे जो हमने निकाला है। तो यहाँ पे अब जो फोर्स लगेगा, ठीक है, अब देखो ये दोनों पे क्या आ गए, अब पॉजिटिव फोर्स आ गए, पॉजिटिव फोर्स आ गए, आ गए तो ये दोनों आपस में क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ से F जो निकाल लेते हैं, ये F डैश मान लो हमारा फोर्स हो गया अब, ठीक है। तो F डैश इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, हम जानते हैं जो रिपल्सन फोर्स होता है के क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर होगा, और दोनों का चार्ज सेम है तो ये आ जाएगा के क्यू स्क्वायर बटे आर स्क्वायर, ठीक है। तो अब यहाँ से F डैश इक्वल टू लिख सकते हैं, यहाँ पे वैल्यू पुट कर देना है। देखो क्यू स्क्वायर है तो यहाँ क्यू इक्वल टू कितना है, फोर माइक्रोकुलम, ठीक है, तो क्यू स्क्वायर है तो यहाँ से हम लिख सकते हैं इंटू फोर इंटू टेन के power minus six into four into ten के पावर माइनस सिक्स डिवाइड बटे आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से हम ये लिख सकते हैं F डैश जो आ गया, ये आ गया हमारा के इंटू चर्चों को सोलह इंटू टेन के पावर माइनस ट्वेल्व डिवाइड बटे आर स्क्वायर, ठीक है, ये आ गया हमारा इक्वेशन टू। अब क्या कर लेते हैं, जो हमारा इक्वेशन वन है और इसको इक्वेशन टू से डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। तो F डिवाइड बटे F डैश, ठीक है, ये आ जाएगा हमारा F डिवाइड बटे F डैश करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, देखो ऊपर हमारा कितना है, ये हमारा है के इंटू एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस इंटू टेन के पावर माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो यहाँ पे हम जब डिवाइड करेंगे तो ये बचेगा एक सौ अट्ठाईस इंटू टेन के पावर माइनस ट्वेल्व, ठीक है, और ये बचेगा हमारा सिक्सटीन इंटू टेन के पावर माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो ये यहाँ से यहाँ ये कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ये सोलह से कटाएंगे तो ये कितना बार में कटेगा, आठ बार में, ठीक है। तो यहाँ से हमारा F डैश कितना आ गया, F डिवाइड बटे एट, ठीक है। तो यहाँ से अब ऑप्शन देख लेते हैं, ठीक है। तो हमें यही पूछा था कि अब F क्या होगा, तो हमारा ऑप्शन आ जाएगा F बाई एट, हमारा सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।